दोस्तों, आपके फ़ोन में रात भर नेट ऑन रहेगा, लेकिन whatsapp पर आपको कोई भी मैसेज करेगा तो मैसेज पर सिर्फ single tick लगेगा, डबल टिक नहीं लगेगा। अब यहाँ पर आप देख लीजिए, मेरे पास दो मोबाइल है। मान लीजिए ये मेरा मोबाइल है और ये मेरे दोस्त का मोबाइल है। मेरे फ़ोन में नेट ऑन है, मेरा दोस्त अगर मुझे whatsapp पर मैसेज करता है तो मैसेज पर डबल टिक लग जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैसेज मैंने किया, डबल टिक लग गया। फिर से एक मैसेज मैं करता हूँ तो आप देखेंगे डबल टिक लग रहा है। ठीक है, मैं अपने फोन में अब एक सेटिंग करूंगा, इसके बाद मेरा दोस्त मुझे मैसेज करेगा तो मैसेज पर सिर्फ single tick लगेगा, डबल टिक नहीं लगेगा, जबकि मेरे फोन में नेट ऑन रहेगा। ठीक है, तो ये सेटिंग करने के लिए हमें क्या करना है, whatsapp पर एक सेकंड के लिए दबाना है। तो इस तरह से ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। यहां पर आपको ये वाला आई बटन मिलेगा या यहां पर नीचे लिखा होगा ऐप इन्फो, दोनों में से एक सेटिंग आपको मिलेगी। तो यहां पर आपको आई बटन पर क्लिक कर देना है। अब यहां पर आप देखेंगे whatsapp की ऐप इन्फो की सेटिंग ओपन हो गई है। अब यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी डेटा यूजेस, ये सेटिंग को आपको ओपन करना है। इसके बाद यहां पर नीचे में आपको एक सेटिंग मिलेगी डिसेबल मोबाइल डेटा। अब यहां पर क्या लिखा है, disable mobile data, setting off मिलेगी, सेटिंग को ऑन करना है। अगर आप वाईफाई यूज करते हैं तो वाईफाई की सेटिंग को भी ऑन कर लेना है। लेकिन अगर आप कोई रेडमी का फोन यूज कर रहे हैं तो यहां पर आपको सेटिंग मिलेगी, सिर्फ लिखा होगा मोबाइल डेटा और सेटिंग ऑन होगी। जैसे कि मेरे फोन में क्या लिखा है, disable mobile data, setting off थी, हमने ऑन कर ली। अगर आपका रेडमी का फोन है तो यहां पर सिर्फ मोबाइल डेटा और वाईफाई लिखा होगा, सेटिंग ऑन होगी तो आपको सेटिंग को ऑफ करना होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, डिसेबल लिखा है मतलब सेटिंग को ऑन करना है। सेटिंग ऑन करने के बाद रिसेंट ऐप से whatsapp को बंद कर देना है। मैंने whatsapp को बंद कर दिया। अब यहां पर आप देख लीजिए मेरे फोन में नेट ऑन है और मान लीजिए मैं इंस्टाग्राम चला रहा हूं या ऑनलाइन पढ़ाई कर रहा हूं या मैं ऑनलाइन गेम खेल रहा हूं और whatsapp पर अगर मुझे कोई भी मैसेज करेगा तो मैसेज पर सिर्फ single tick लगेगा। आप देखेंगे यहां पर सिर्फ single tick लग रहा है। फिर से यहां पर मैं कोई मैसेज कर लेता हूं तो आप देखेंगे मैं यहां पर इंटरनेट यूज कर रहा हूं, लेकिन मैसेज अगर कोई मुझे whatsapp पर करता है तो सिर्फ single tick लगेगा, डबल टिक नहीं लगेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। यानी कि whatsapp पर मैं पूरी तरह से ऑफलाइन हो गया हूं, जबकि मेरे फोन में नेट ऑन है। और दोस्तों आपको whatsapp पर कोई मैसेज करेगा ना तो आपको नोटिफिकेशन भी आएंगे, लेकिन आपको पता नहीं चलेगा मैसेज किसने किया है। जैसे कि यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं, मैसेज मैंने किया, जब भी आपको कोई मैसेज करेगा ना तो इस तरह से मैसेज आ जाएगा, आपको पता चलेगा whatsapp पर आपको कोई मैसेज कर रहा है, लेकिन पता नहीं चलेगा किसने मैसेज किया है। अब दोस्तों आप आसानी से अपने फोन में रात भर दिन भर नेट ऑन रखिए, ऑनलाइन गेम खेलिए, पढ़ाई कीजिए, कोई भी सोशल मीडिया ऐप यूज कीजिए, लेकिन whatsapp पर आप पूरी तरह से ऑफलाइन दिखाई देंगे। अगर आपको दोबारा से whatsapp पर ऑनलाइन आना है तो आपको दोबारा से whatsapp पर एक सेकंड के लिए दबाना है, ऐप इन्फो में आना है, यहाँ पर डेटा यूजेस में आना है, जो सेटिंग हमने ऑन की थी इसे ऑफ कर देना है, अगर सेटिंग ऑफ की थी तो सेटिंग को ऑन कर देना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों क्या होगा, जितने भी लोगों ने आपको whatsapp पर मैसेज किए होंगे सारे मैसेज आपको रिसीव हो जाएंगे। किसी ने कॉल किया होगा तो आपको मिस कॉल भी देखने के लिए मिल जाएगा, आप दोबारा से whatsapp पर ऑनलाइन आ जाएंगे। तो अगर दोस्तों आपको ये video अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना।